नेपाल में लोग कर रहे हैं कच्रों का ऐसा इस्तेमाल कि जानकर हो जाएंगे हैरान। हमारे घरों में या आसपस में जो भी कच्रा होता है हम उसे हटा देते हैं या फिर फिंग देते हैं। क्या हमने कभी सोचा है कि उन कच्रों को भी इस्तिमाल में लाया जा सकता है? बिल्कुल, उनने भी इस्तिमाल में लाया जा सकता है. नेपाल के काटमंडू शहर में लोग एवरिस्ट से एकत्रित हुए कच्रों को रिसाइक्लिंग कर रोज मर्रा की जिंदगी में काम आने वाली चीज़े बना कर उप्योग कर रही है लोग कच्रों को केवल गंदगी समझते हैं पर उन्हें ये नहीं पता कि इने रिसाइकल कर दुबारा इस्तिमाल किया जा सकता है और इसमें कोई बुराई भी नहीं है रिसाइकलिंग दुबारा किया जा रहा है कच्रों का ऐसे इस्तिमाल नेपाल में लोग इन कच्रों को इप्योग में ला रहे हैं क्योंकि कच्रा भी बेकार नहीं जाना चाहिए या अधिकारियों और वेपारियों नी आवरेस्ट पर दश्कों के वैवसाइक परवता रोहन के कारण हुए नुकसान की भरपाई और उसे नीपटने के लिए इस नए तरीके से काम कर रही है नेपाल में सरकार और परवता रोहन समुहो द्वारा छे सब ताह तक इस साल स्वचता भ्यान चलाया गया था जहां यहां के सबसे बड़े प्राकृतिक सुनसाधन की इस तरह की हालत को देकर अलोचना होती रहती थी तो कैसा लगा आपको यह जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारा चैनल दे हिंटेक सबस्क्राइब सरूर करें